हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका study 1.2 में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि note ka hisab kaise krte hai, तो वीडियो को अंत तक देखते रहना, आपको सारा चीज़ समझ आ जाएगा। दोस्तों, पहला सवाल है, 500 रुपये में 20 के कितने नोट होंगे। इसमें पूछा है 500 रुपये में टोटल 20 के कितने नोट होंगे। तो इसको कैसे करेंगे, आपको क्या करना है, 500 रुपये में 20 से डिवाइड कर देना, भाग कर देना है। तो ये 0 से 0 कट जाएगा, फिर 2 से इसको डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा 25। इसका मतलब ये हुआ कि 500 रुपये में टोटल 25 20 के नोट होंगे। दोस्तों, अगर यहाँ 10 के नोट पूछे होते तो 10 से डिवाइड करेंगे, 50 के नोट पूछेगा तो 50 से डिवाइड करेंगे। चलिए इसी टाइप के एक और सवाल करते हैं। दोस्तों दूसरा है, 1000 रुपये में 50 के कितने नोट होंगे। इसमें भी आपको यही करना है, हज़ार में 1000 में 50 से डिवाइड कर देना है, तो ये 0 से 0 कट जाएगा और 5 से इसको डिवाइड करेंगे तो यहाँ आ जाएगा 20। तो 1000 रुपये में टोटल 20 नोट होंगे 50 के। I hope आपको समझ आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।